This quote means lending hands to someone is better than giving a dole. किसी को अनुदान देने से उसके काम में हाथ बटाना बेहतर है। अनुदान और हाथ बटाना ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब ये क्या है? अनुदान एक प्रकार से सहायता दे रहे हैं, सामान्य भाषा में अगर आप समझते हैं, और उसके काम में हाथ बटाने का मतलब उससे आप स्किल्ड कर रहे हैं। तो जरा मैं यहीं पर अगर आपको समझा दूं तो अंदर आपको पढ़ने की जरूरत नहीं, मैं सरसरी निगाह से बताता चला जाऊंगा। आगे का कंटेंट मैं एक बार आपको दिखाऊं, बहुत बढ़िया बना बच्चे, ऐसे है और फिर कितने ऐसे और मैं कराने जा रहा हूं। विजडम फाइंड्स ट्रुथ, विवेक सत्य को खोज निकालता है। इसी पूरे कंटेंट को, यानी एक दो लाइन नहीं, पूरा कंटेंट इसमें यूज कराऊंगा। दूसरा, courage to accept and dedication to improve are two keys to success, यानी स्वीकारोक्ति का साहस एवं सुधार करने की निष्ठा सफलता के दो मंत्र हैं। ये भी 100% इसी कंटेंट के साथ आपको लिखना सिखाऊंगा, एक बड़ा सा पैराग्राफ। और तीसरा, best for an individual is not necessarily best for the society, यानी व्यक्ति के लिए जो सर्वश्रेष्ठ है वह आवश्यक नहीं समाज के लिए भी। आप कहेंगे सर ये बेस्ट के लिए, व्यक्ति के लिए, आइए अभी बताते हैं, मजा आएगा। तो बहुत कुछ है इसमें। और चौथा निबंध देख सकते हैं 2023 का, thinking is like a game, it does not begin unless there is an opposite team. चिंतन एक तरह का खेल है, जैसे खेल में एक अपोजिशन होता है तभी खेल का मजा आता है। एक बॉलिंग कर रहा है, एक बैटिंग कर रहा है, एक फील्डिंग कर रहा है। ये तब तक प्रारंभ नहीं होता जब तक एक विरोधी पक्ष ना हो। तो इसमें कैसे विरोधी पक्ष है, यानी एक तरफ क्या है, डोल है, एक तरफ लेंडिंग हैंड है। तो ये क्या है, डोल और लेंडिंग हैंड, ये दोनों एक थॉट है, आप याद रखें, मतलब ये क्या है, एक टूल्स है डेवलपमेंट के, विकास के, ये दोनों उपकरण है। और इन दोनों उपकरणों पर चर्चा तब हो रही है जब यानी एक तरफ डोल और एक तरफ लेंडिंग हैंड है विकास के लिए। अब कैसे उसके बारे में बात, तो चार निबंध आपके सामने हो गए। एक एक चीज आपको यहां पर सारा डिस्कस करूंगा, बहुत बढ़िया से कंटेंट है, बहुत सारी कहानियां हैं, इसके पीछे की फिलॉसफी क्या है, यानी आज आप इस कंटेंट को पढ़ने के बाद एक एक चीज आपको यह भी समझ में आएगा कि हम कैसे छोटी-छोटी कहानियों को अपने निबंध में एग्जाम्पल में लेकर के आते हैं, आपको बहुत मजा आएगा। ठीक है, आइए जरा समझने की कोशिश करते हैं। Lending hand, dole and whatever whatever what, बहुत कुछ है, बट अभी मैं आपको यहां पर एक सामान्य लैंग्वेज में सिखाता हूं जिससे कि चीजें आपको बहुत अच्छे से समझ में आएंगी, और खासकर जो रेगुलर क्लास कर रहे हैं उनको दो मिनट। बच्चे, डोल क्या है, जैसे हम लोग पढ़ते हैं ना, एक क्वेश्चन याद करिए, डोल क्या है, देन समझ में आएगा।
जीएस पेपर टू में सोशल जस्टिस में मैंने एक क्वेश्चन कराया है poverty and hunger related issue में, अगर आपको याद हो तो उसमें एक क्वेश्चन कराया था कि इंडियन गवर्नमेंट जो है जब वो पॉलिसी मेकिंग करती है वीकर सेक्शन के लिए तो उसका पूरा फोकस भूख पर रहता है। पॉइंट को पकड़िएगा, यानी हंगर। गवर्नमेंट की जो पॉलिसी होती है उसका पूरा फोकस भूख पर होता है कि नहीं बच्चे? भूख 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 यानी खाना दो, होता है कि नहीं? कराया कि नहीं? फटाफट नि, निकालो पेपर, ठीक है। तो यानी जो गवर्नमेंट पॉलिसीज हैं, ठीक है ना, सरकारी नीतियाँ हैं, तो इन सरकारी नीतियों का लक्ष्य क्या है भाई? भूख। और जब हम भूख पर फोकस करते हैं तो फिर यूपीएससी क्वेश्चन आगे बढ़ाता है और क्या कहता है? वो ये कहता है कि भाई जब हम इस पर फोकस रहते हैं इसीलिए हमारा ध्यान, किसका ध्यान? ये जो पॉलिसी मेकर्स हैं इनका ध्यान नहीं जाता है। कहां नहीं जाता है? बोलिए, कमेंट करिए। ह्यूमन डेवलपमेंट यानी अप्रभावी मानव विकास नीतियों पर। क्या है? अप्रभावी, इनएफेक्टिव ह्यूमन डेवलपमेंट पॉलिसीज, यानी अप्रभावी मानव विकास नीतियों पर, ठीक है ना। जरा इन दोनों को आप पढ़ लीजिए। अब जरा देखिए, अप्रभावी मानव विकास नीति, इसका मतलब उस क्वेश्चन में कह रहा है कि भाई केवल भूख से समावेशी विकास, सोशल जस्टिस नहीं आएगा, हमें क्या करना है? प्रभावी मानव विकास नीति लानी है, इफेक्टिव ह्यूमन डेवलपमेंट पॉलिसी। क्यों बच्चे, लानी है कि नहीं लानी है? यानी प्रभावी मानव विकास नीति लानी है मेरे बचवा। आप कहेंगे हाँ सर। तो मेरे बच्चे बस यहीं से यह निबंध ओपन हो जाता है यूपीएससी के क्वेश्चन से। देखिए प्रीवियस क्वेश्चन पर अच्छा काम करते हैं और कमेंट करिएगा क्या हंड्रेड परसेंट कनेक्ट हुआ कि नहीं अपने दिल से, ठीक है। अब आइए जरा देखिए, तो ये जो भूख है, ये क्या, इस भूख को कंट्रोल करने के लिए हमने क्या दिया कि भाई प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना, या पीछे भी बहुत सी योजना है, ठीक है, PDS, targeted PDS, food security bill. तो भूख, अब ये जरा ध्यान रखिए, इसको एक्सट्रीम वर्ड के रूप में मत लीजिएगा इस स्टेटमेंट को। इस स्टेटमेंट में कहीं भी ये नहीं कह रहा कि इसको मत दो, जरा पढ़िएगा, किसी को अनुदान देने से उसके काम में हटाना बेहतर होता। वो ये नहीं कह रहा कि अनुदान मत दो भूखों को, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना मत दो, ऐसा कहीं नहीं कर रहा है। पीडीएस बंद कर दो, ऐसा कहीं नहीं कह रहा है। नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट वापस ले लो, ऐसा कहीं नहीं कह रहा, वो बिल्कुल नहीं कह रहा। वो कह रहा है कि बेहतर है। इसलिए निबंध की जो भाषा है, जो लैंग्वेज है, उसको समझना बड़ा महत्वपूर्ण। जो बच्चा समझ गया, इंट्रो अगर अच्छा लिख गए तो एग्जामिनर को पता लग जाता है कि बंदे में दम है, और फिर आगे का आपका हल्का फुल्का भी होता है तो भी चल जाता है। तो इतनी बारीकी से आपने देखा, अब शायद आपको समझ में आ गया कि भाई अगर हम केवल भूख पर फोकस के रूप में, यानी हम क्या देंगे, केवल भूख पर, और क्या करेंगे, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना, तो ये डोल हो गया। क्या हो गया बच्चे, यानी ये डोल हो गया, ये अनुदान हो गया मेरे प्यारे बच्चों, ठीक है। लेंडिंग हैंड का मतलब होता है effective human policy, human development, यानी प्रभावी मानव विकास नीति, यानी मानव को मानव संसाधन के रूप में बदल दिया जाए, और इसको बोलते हैं लेंडिंग हैंड। अब तो बच्चे एक बार बताएँगे, मजा आ गया, सौ परसेंट एकदम झकास वाला लेंडिंग हैंड हो गया। तो देख सकते हैं निबंध यहीं पर ओपन हो गया, वो भी मैंने कुछ नहीं किया, सब किया प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन ने कर दिया, ठीक है। आप ऐसे इसको कनेक्ट कर सकते हैं। एक बार सब बच्चे बताएँगे डोल इज क्लियर, और उसके साथ साथ लेंडिंग हैंड is clear, तब आपको आएगा मजा मेरे प्यारे बच्चों। हंड्रेड परसेंट क्लियर है, सभी बच्चा लोग बताएँगे एक बार, ठीक है, हंड्रेड परसेंट ठीक है। अब आते हैं यहाँ से, ठीक है। अब सारी चीजें आपको क्लियर होंगी, मुझे बताने की जरूरत है, यानी मे, मेरा वजन अब हल्का हो गया कि भाई चलो। अब आप कहेंगे कि सर ये लेंडिंग हैंड तो आपने लिख दिया, प्रभावी मानव विकास नीति, बट सर ये आएगी कैसे? प्रभावी मानव विकास नीति, जरा बताओ कौन सा फार्मूला है जो प्रभावी मानव विकास नीति लेके आएगा, जो इफेक्टिव ह्यूमन डेवलपमेंट लेके आएगा, जरा बताओ भाई। आप लोग बताओ, मैं कुछ ना बता रहा हूँ, आप लोग बताइए कौन सी, कौन सा फार्मूला है, उस फार्मूले का नाम क्या है। एक बार फार्मूले का नाम लिख दो, फिर मैं आगे बढ़ जाता हूँ, फिर मैं समझ जाऊँगा। चलो बताओ, चलिए भाई बताइए। प्रभावी, हाँ, अरे कुछ ये भी, मैं ये भी चाह रहा था लिख देते सुनील अभिव्यक्ति फार्मूला, लेकिन आप लोग भी ना कंजूसी हो, सेवन एच आर लिख दिया, इलेवन एच आर लिख दिया, लेकिन ये नहीं कि चलो यार गुरु को थोड़ा खुश कर दिया जाए, थोड़ा बहुत हम लोग भी आए, समझ ही रहे हो। आत्म प्रशंसा से अगर कोई शिष्य प्रशंसा कर दे थोड़ा सा आनंद मिलने लगता, मजाक कर रहा हूँ, ठीक है। <laughs> ठीक है, सब एक, एक तरफ देखो, मैं सबके कमेंट देख पा रहा हूँ, सारे seven H seven H seven H. अब मेरे कहने के बाद किसी किसी ने शुरू किया। <laughs> तो lending hand is equal to Sunil अभिव्यक्ति फार्मूला, सिंपल सी बात है, उसी नाम से मैं बुलाता हूँ जिससे आपको, अब वो कुछ बच्चे जो नए होंगे फर्स्ट टाइम, सर ये सुनील अभिव्यक्ति फार्मूला क्या है, वो अभी आपको दिखाने वाला हूँ, ठीक है। तो चलिए चलते हैं आगे की तरफ। तो विजडम फाइंड, ठीक है, सुनील अभिव्यक्ति फार्मूला सब बच्चों ने कमेंट कर दिया, इसका मतलब आपको पता है, आगे लिखा हुआ है, बताऊँगा नहीं, ठीक है। आइए अब इनको अभी नहीं करते, पहले आपको समझा देते। तो किसी को अनुदान देने से उसके काम में हाथ बटाना बेहतर है, 2015 में पूछा गया था, इसी को इंडियन एक्सप्रेस में दिया गया है, याद रखिए। Lending hand to someone is better than giving a dole. अब आइए जरा देखिए, वही सारी बात है, यानी केवल, बड़ा अच्छा वर्ड है बच्चे, समझिएगा, इस निबंध को एकदम जोर से नहीं पकड़ना कि नहीं भाई अनुदान नहीं देना है, केवल लेंडिंग हैंड, नहीं, केवल अनुदान, कितना बढ़िया लिखा हुआ है, याद रखिएगा, केवल ओनली डोल, केवल डोल नहीं, आपको लेंडिंग हैंड भी करना है, नहीं डोल करी किसी ने मना नहीं किया, क्योंकि एक ऐसे देश में जहाँ पर अगर हम हिंदुस्तान की बात करते हैं, एक ऐसे देश में जहाँ पर हमारी इकोनॉमी में डेवलपिंग फीचर्स तो हैं, लेकिन अगर आप देखोगे तो हमारा जो सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट है, सामाजिक आर्थिक जो विकास है, उसमें हमारे उस सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट में लीस्ट डेवलप्ड कंट्री के भी लक्षण है कि नहीं, यानी अल्प विकसित देशों के भी लक्षण है कि हमारे अंदर कि नहीं, आप बताएँ, विशेषकर एजुकेशन हेल्थ के बहुत से पैरामीटर्स पर। और अगर हम कुछ स्टेट्स में जाएँगे तो ये समस्या बड़ी गंभीर आपको दिखाई देगी, कुछ अफ्रीकी देशों के समान। तो ठीक है, डोल बुरा नहीं है, तो इसीलिए इसमें भी कहा गया providing support through assistance, guidance और empowerment is more beneficial and sustainable than मेरी मेयरली ऑफरिंग एड या डोल। केवल अनुदान देने की तुलना में आप सहायता करते हैं या मार्गदर्शन करते हैं। मार्गदर्शन यानी आपको कहा गया कि भाई आपके अंदर क्षमता है, आप स्टार्टअप लो, startup campaign, stand up campaign, ठीक है ना, सहायता करना, मार्गदर्शन करना या आपको सशक्त करना। जैसे वुमेन इंपावरमेंट के लिए हमने वन थर्ड रिजर्वेशन पार्लियामेंट में पास कर दिया, तो इसके माध्यम से सहायता प्रदान करना अधिक लाभदायक और टिकाऊ है। एकदम से पूरी चीजें यहाँ पर लिखी हुई हैं मेरे प्यारे बच्चों, ठीक है। डोल्स का मतलब क्या होता है, यानी प-, सबसे पहले इस कोटेशन को क्लियर कर दिया गया, मैंने समझा दिया था, आपको एक लैंग्वेज मिल गई, चूँकि कोटेशन को समझना इंपॉर्टेंट नहीं है, एक अच्छी भाषा आपकी होनी चाहिए, क्योंकि आपको 100 टू 1200 वर्ड्स लिखना है, इसलिए समझने से ज्यादा आपको लिखने पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए। बट समस्या यह है कि हम 30-35 मिनट का लेक्चर चाहते हैं जिसमें समझने के अलावा आप लिखने के लिए कुछ मटेरियल नहीं पाते हैं, और खासकर 1 मिनट और 2 मिनट के शॉर्ट्स। लेकिन आप सबको लंबे लेक्चर्स की नीड होती है, और खासकर जो डेली करंट अफेयर्स होते हैं। तो ये हो गया, आप देख सकते हैं केवल अनुदान देने की तुलना में सहायता। अब आता है डोल का मतलब क्या होगा, यानी सरकार जो हमें क्या करती है, डायरेक्ट कैश हैंडआउट आपके हाथ में देती है। जैसे प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि के तहत जो हम पैसा दे रहे हैं वो क्या है, एक प्रकार से डोल है, वो अनुदान है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। यानी प्रत्यक्ष नगद सहायता या लाभ से है जो अक्सर सोशल वेलफेयर पॉलिसी से जुड़ा होता है, यानी सामाजिक कल्याण नीतियों से जुड़ा होता है, जो बुरा नहीं है, कभी भी बुरा मत लिखिएगा। बट यहाँ कहा गया कि इन कंपेयर टू डोल जो लेंडिंग हैंड है वो ज्यादा अच्छा होता है। सिंपल सी बात है, क्यों? क्योंकि वो ह्यूमन को ह्यूमन रिसोर्स में कन्वर्ट करता है, ठीक है, और उसके बाद फिर हम इकोनॉमी को बड़ा करते हैं, प्राइमरी सेकेंडरी टर्शियरी सब में। तो आप देख सकते हैं, यानी सबसे पहले अर्थ बता दिया गया, फिर डोल्स बता दिया गया, याद रखिएगा। अब यहाँ पर वही एग्जाम्पल जो आपके सामने है आप देख सकते हैं, यानी give a man a fish, and you feed him for a day, यदि आप एक आदमी को एक मछली देते हैं और उस दिन के लिए वो उसकी खुराक हो जाती है, तो आपने केवल उस दिन उस व्यक्ति का पेट भरा, अगले दिन वो फिर भूखा रहेगा, इसकी संभावना, या वो किसी की तरफ देखेगा। लेकिन अगर आप किसी को टीच करते हैं कि कैसे एक अच्छा फिशरमैन बनते हैं, यानी आप उसे मछली पकड़ना सिखाते हैं, तो इसका मतलब आप उसे जीवन भर के लिए सशक्त कर देते हैं, इंपावर कर देते हैं। तो मछली पकड़ना सिखाना is equal to lending hand, और एक दिन उसे मछली खाने के लिए देना is equal to dole. I hope आप बहुत अच्छे से समझ गए, यहां पर चीजें क्लियर है। तो ये जो फ्रेज है, ये जो प्रोवर्ब है, ये जो कहावत है, यानी ये कहती है कि केवल अनुदान नहीं, सशक्तिकरण जरूरी है, याद रखें। अब इसके पीछे यानी अब ठीक है, ये सारी बात हो गई, बट आपको 1200 वर्ड लिखना है, 1000 से 12, इससे कम लिखेंगे तो नंबर कट जाएगा। 1000 से कम लिखते हैं, 1200 से कम चल जाएगा, बट अगर आप 1000 से कम लिखेंगे तो नंबर कटेगा, चूंकि कंडीशन आपने फॉलो नहीं की 1000, तो 1000 के लिए अब इतने से काम नहीं चलेगा। आपको डोल के पीछे की फिलॉसफी है भाई, डोल या किसी भी गवर्नमेंट की पॉलिसी या इनिशिएटिव, नीति या पहल के साथ एक फिलॉसफी कनेक्ट होती है, और वैसे ही डोल के साथ भी एक फिलॉसफी है, याद रखिएगा। और उस फिलॉसफी का नाम है लोगों को ऑफरिंग करना मटेरियल सपोर्ट, यानी लोगों को भौतिक सहायता प्रदान करना। जैसा कि मैंने आपको बताया ढेर सारी स्कीमों का, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना, इसके साथ साथ और भी बहुत सी स्कीम। यानी इसका लक्ष्य होता है कि लोगों को भोजन दें, लोगों को आवास दें, लोगों को स्वास्थ्य देखभाल दें और लोगों को शिक्षा दें। लेकिन याद रखिएगा, इसमें डेडिकेटेड हेल्थ नहीं है, डेडिकेटेड शिक्षा नहीं है, याद रखिएगा। यानी बस इसका है कि हमें लोगों तक ये सब चीजें पहुंचा देना, जिससे नागरिकों का स्वास्थ्य भी अच्छा रहे, उनकी उत्पादकता भी अच्छी हो और वो इकोनॉमिक पार्टिसिपेशन में अपना रोल प्ले करें। तो डोल के पीछे की फिलॉसफी यहां लिखी हुई है। अब आप सोचो कि डोल के पीछे की फिलॉसफी क्या आपने पढ़ी कभी भी किसी भी बुक में? तो डोल के पीछे की पूरी फिलॉसफी है बच्चे। अब इसको क्या आपको मजा आ गया? अगली बार यानी हो सकता है ये रिपीट हो जाए ये क्वेश्चन, जैसे 2004 में पूछा था hand that rock the cradle, और 2021 या 22, अगर मैं हाँ 21 या 22 में क्या पूछा, hand that rock the cradle rule the world, केवल बस आगे लगा दिया रूल the world. यानी उधर 2004 में भी पूछा शिशु को खिलाने वाले हाथ, और 2020-21 में पूछा, 21-22 में पूछा कि शिशु को खिलाने वाले हाथ में, यानी पालना झुलाने वाले हाथ में ही संसार की बागडोर होती। तो हो सकता है रिपीट हो जाए, रिपीट हो जाए तो आपकी बल्ले बल्ले, इसलिए इस पे अच्छा काम कर लीजिए, क्योंकि रिपीट तो करता ही करता, मैं अक्सर कह चुका हूँ आपसे। अदरवाइज एग्जाम्पल तो हर जगह आप इसे यूज कर पाएँगे, कहां कहां कर पाएँगे अभी मैं बताता हूँ, ठीक है ना। तो डोल के पीछे की फिलॉसफी यह है, और इस, इसका इकोनॉमी में भी क्या होता है, एक पॉजिटिव मल्टीप्लायर इंपैक्ट होता है, यानी एक गुणात्मक असर पड़ता है, याद रखिएगा, ठीक है ना, ठीक है। क्यों? अब आप कहेंगे सर इन ये जो डोल के द्वारा हम प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना में पैसा दे रहे हैं या जो भी इस प्रकार की हम सहायता दे रहे हैं, इससे इकोनॉमी को क्या लाभ होगा? तो ऐसा नहीं है कि इससे इकोनॉमी को लाभ नहीं होगा, बिल्कुल होगा। एक मल्टी पॉजिटिव मल्टीप्लायर इफेक्ट, यानी सकारात्मक गुणक प्रभाव। गुणक प्रभाव क्या होता है? पॉजिटिव, ये जो गुणक इंपैक्ट है ये क्या है, मल्टीप्लायर इफेक्ट है ये क्या है? भाई अगर मान लीजिए मेरी इनकम कम है, ऑब्वियस है, मैं बीपीएल जस्ट एपीएल हूँ और या तो मैं बीपीएल कैटेगरी में, हमारी इनकम कम है और हमको सरकार के द्वारा ढेर सारी स्कीमों से कुछ फायदा हो जाता है, तो हमारी इनकम जो हंड्रेड रुपीज है जो सरकार की ओर से फ्री मिल रहा है, अगर वो फ्री ना मिले तो क्या होगा, हमारी इनकम का एक हिस्सा उसमें खर्च होगा। लेकिन अगर वो फ्री मिल रहा है तो हमारी इनकम में का एक बड़ा हिस्सा क्या हो गया, बच गया, और फिर इस बची हुई इनकम से हम इकोनॉमी में अपने ढंग से योगदान करेंगे, यानी कुछ अन्य चीजों की डिमांड करेंगे, और वो डिमांड एजुकेशन भी हो सकता है, यानी अपने बच्चों को पढ़ाने के लिए हायर एजुकेशन। इसी को बोलते हैं मल्टीप्लायर पॉजिटिव इफेक्ट। इसको आप अच्छे से ध्यान कर लीजिएगा। तो क्या सभी लोग समझ गए purpose and philosophy behind dole, यानी डोल के पीछे का उद्देश्य और दर्शन क्या है? इसीलिए कहा गया केवल, जरा पकड़िएगा ऐसे को, एक चीज और ऐसे राइटिंग में एक चीज और हमेशा याद रखनी होती है, बार बार आपको ना ये जो ऐसे की लैंग्वेज है ना ये देखना पड़ता है। पूछो क्यों? अगर आपने मेंस में एग्जामिनेशन हॉल में भी अगर आप देखेंगे नहीं तो फिर 1000 वर्ड तक जाते जाते कई बार आप रास्ता भटक जाएँगे और पता चला कुछ का कुछ लिख के आ गए। जब आप इसको देखते रहते हैं तो क्या होता है, आप, आपका, आपकी कॉपी पेन, आपका माइंड, यानी माइंड बॉडी सोल पेन, ये सब क्वेश्चन के डायरेक्शन। तो lending hand to someone is better than giving a dole. किसी को अनुदान देने से उसके काम में हाथ बढ़ाना बेहतर है, इसका मतलब अनुदान देना खराब नहीं है, बट अगर हम लेंडिंग हैंड करते हैं तो वो ज्यादा बेहतर है। लेंडिंग हैंड मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बहुत अच्छे से समझा दिया। अब आता है कि डोल की आलोचना भी होती है। क्यों होती भाई? क्योंकि डोल साइकिल ऑफ डिपेंडेंसी जिसे मैं पढ़ाता हूं, क्या है? यानी निर्भरता का चक्र। देखो आज एक नया टर्म आया, हम क्या पढ़ते हैं? प्रोसेस ऑफ डेप्रिविएशन, यानी वंचितता का चक्र पढ़ते हैं। पढ़ते हैं ना कि एक, एक पीढ़ी अगर गरीब है तो अपनी अगली जनरेशन को वो क्या बेहतर हेल्थ, एजुकेशन, न्यूट्रिशन नहीं दे पाएगी, फिर वो, वो भी कमजोर होगा, फिर अगली पीढ़ी, फिर अगली, और ऐसे क्या होगा, गोल गोल चक्र घूमता रहेगा। प्रोसेस ऑफ डिप्रिविएशन, जिस पर 2016 जीएस1 सोसाइटी में आपसे प्रश्न भी पूछ लिया गया। यहां पर वो समझाने के बाद एक नया टर्म रखा गया है, साइकिल ऑफ डिपेंडेंस, यानी जो डोल है इसकी कमी क्या है। पॉइंट को पकड़िएगा, यानी इस निबंध पे फिर से आइए, क्या कह रहा है, lending hand to someone is better than giving a dole. भाई किसी को अनुदान देने से उसके काम में हाथ बटाना बेहतर है। तो इसमें कहीं ना कहीं अगर आप पढ़ेंगे तो इसका एसेंस क्या है? एसेंस ये है कि अनुदान की कुछ कमियां हैं, है कि नहीं? तो अनुदान की कमियां मतलब अनुदान की आलोचना, तो वही अनुदान की आलोचना हम लोग यहां पर कर रहे हैं कि भाई ये साइकिल ऑफ डिपेंडेंसी को तोड़ता नहीं, ठीक है ना। साइकिल ऑफ डिपेंडेंसी का मतलब यानी जिसे हम एक दूसरे शब्द में प्रोसेस ऑफ डेप्रिविएशन या वंचितता का चक्र कहते हैं, ठीक है। यानी डिपेंडेंसी का साइकिल कि भाई एक पीढ़ी गरीब है, अब उसकी अगली भी गरीब, उसकी अगली भी गरीब, तो क्या होगा? अब ये साइकिल ऑफ डिपेंडेंसी जरा समझिएगा, तो साइकिल ऑफ डिपेंडेंसी का मतलब हो गया कि ये पीढ़ी भी गवर्नमेंट के डोल पर निर्भर है, अगली पीढ़ी भी गवर्नमेंट के डोल यानी अनुदान पर निर्भर है, अगली पीढ़ी भी गवर्नमेंट के डोल यानी अनुदान पर निर्भर है, अगली पीढ़ी भी गवर्नमेंट के डोल यानी अनुदान पर निर्भर है। इसी को बोलते हैं साइकिल ऑफ डिपेंडेंसी। तो डोल की आलोचना क्यों होती है, अब सब बच्चे बता देंगे, क्योंकि sir dole is equal to यानी क्या करता है, साइकिल ऑफ डिपेंडेंसी बढ़ा देता है। तो ऐसे में साइकिल ऑफ डिपेंडेंसी को तोड़े बगैर आप प्रोसेस ऑफ डेप्रिविएशन यानी वंचितता का चक्र तोड़ नहीं सकते। तो वंचितता का चक्र तोड़ने के लिए या साइकिल ऑफ डिपेंडेंसी तोड़ने के लिए किस चीज की जरूरत है? आप कहेंगे सर आ गया आ गया, लेंडिंग हैंड की जरूरत है मेरे प्यारे बच्चों। और लेंडिंग हैंड का मतलब यानी आप लोगों को क्या करना है, इंपावर करना है, यानी आपको फोकस करना है इंपावरमेंट ऊपर डिपेंडेंसी, यानी निर्भरता से अधिक सशक्तिकरण पर जोर देना है। और इसी सशक्तिकरण का नाम है, हम मेरे प्यारे बच्चों बहुत अच्छे से आप समझ सकते हैं, इसे बोलते हैं लेंडिंग हैंड, याद रखिएगा। और लेंडिंग हैंड कैसे आप करेंगे, आपके सामने लिखा हुआ है भैया, वही सुनील अभिव्यक्ति फार्मूला यही है बच्चों, ध्यान रखिएगा।
ठीक है, सुनील अभिव्यक्ति। भाई देखो कुछ इनोवेशन दे रहा हूं, अभी मत समझना कि मैं अपनी आत्म प्रशंसा कर रहा हूं। सुनील अभिव्यक्ति फार्मूला, ये मैं इसलिए भाई बोल देता हूं, इतने फार्मूले ईजाद करता हूं कम से कम, मतलब आर्ट वाले सब्जेक्ट को साइंस की तरह आपके सामने रखता हूं, चाहे हिस्ट्री हो, चाहे ये हो, चाहे इकोनॉमी हो, कुछ भी हो, तो ऐसे में थोड़ा सा क्रेडिट ले ही लेता हूं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो क्या है ये, यानी वही मेरा फार्मूला, भैया एक बच्चा पैदा होता है तो न्यूट्रिशन अच्छा दो, बड़ा हो तो भी दो, क्वालिटी हेल्थ केयर यानी अच्छी शिक्षा दो, क्वालिटी एजुकेशन दो, स्किल्ड एजुकेशन के साथ केवल एजुकेशन, इस एजुकेशन के साथ स्किल दो, कौशल दो। कौशल में क्या करो, समय के साथ जब टेक्नोलॉजी आगे बढ़ती कौशल कमजोर पड़ जाता, फिर रीस्किल करो, स्किल को फिर से रीस्किल करो। और कभी-कभी रीस्किल करने के बाद भी काम नहीं चलता, जैसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, तो अप स्किल करो। और इतना ही नहीं, ये स्किल करने के बाद ट्रेनिंग भी दो, क्योंकि ट्रेनिंग जब ये इतना करोगे तब जाके उसकी उत्पादकता बढ़ेगी। एक रुपया कमाता था, दो रुपए कमाने लगेगा, सिंपल सी बात है। और अंत में क्या करना है, creating opportunity for marginalised community, यानी जो हाशिए पर पड़े, हाशिए पर पड़े जो गरीब हैं उन तक स्कीमों को ले जाओ। फॉर एग्जांपल जैसे स्टैंड अप योजना किसके लिए थी, स्टैंड अप योजना किसके लिए थी, पीएम स्वनिधि योजना किसके लिए थी, ये लेंडिंग हैंड का एग्जांपल है पीएम स्वनिधि। कैसे भाई, वो कह रही आओ दस हजार से पचास हजार के बीच में आपको हम क्या करेंगे, क्या करेंगे, बहुत ही आसान शर्तों पर ऋण देंगे, आप जाओ इसको अपने बिजनेस में लगाओ, काम करो, छोटे छोटे बिजनेस। ये लेंडिंग हैंड है, चूंकि आपको बिजनेस करने को इंस्पायर कर रहा है। पीएम स्वनिधि, स्टैंड अप योजना, मुद्रा योजना, ये सब क्या है, यानी ये लेंडिंग हैंड के एग्जाम्पल्स हैं। इसको आप अच्छे से पढ़ सकते हैं। I hope आप बहुत बढ़िया से समझ गए। ठीक है, तो ये सारी यानी यही है यानी मेरा फार्मूला। अब मेरा क्या एडिटोरियल में भी था ये पॉइंट, लेकिन इसमें कुछ ही पॉइंट थे जिसमें मैंने अपना वाला फार्मूला डाल दिया तो और स्ट्रांग हो गया ये। अब आता है ऑब्वियस किस चीज पर और ध्यान देने की आवश्यकता है, तो भाई वही है, वही यानी लोगों की कैपेसिटी बढ़ाओ, स्किल करो, यही सारी बातें जैसे मैंने आपको बताई दिया है, बताने की जरूरत नहीं। अब आता है relevation, sorry relevance in Indian context. भाई इस स्टेटमेंट की आज अगर हम भारतीय राजनीति में प्रासंगिकता देखें तो ये भी तो आपको लिखना पड़ेगा ना। तो भाई आप देख सकते हैं, यानी आज हमारे यहां किस पर फ्रीबीज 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 यानी मुफ्तखोरी। तो चुनाव के दौरान हम ऑफर कर देते हैं इतनी यूनिट बिजली फ्री, इतने यूनिट पानी फ्री, ये फ्री वो फ्री, और किस लिए? क्योंकि हम वोट बैंक की राजनीति कर रहे हैं। तो जब हम डोल को, पॉइंट को पकड़िएगा, जब हम डोल को as a vote bank politics, डोल को, अनुदान को जब हम वोट बैंक की राजनीति के रूप में इस्तेमाल करते हैं तो वह कहीं से भी इस देश के सोशियो इकोनॉमी स्ट्रक्चर के लिए पॉजिटिव नहीं होता, ये आपको ध्यान में रखना, यानी सामाजिक आर्थिक संरचना के लिए ये मजबूत नहीं होता। अब लेंडिंग हैंड और डोल यहां पर दिए गए हैं, वो मैंने आपको बहुत बढ़िया से बताया। जैसे पीएम आवास योजना, ये लेंडिंग हैंड है। अब आप कहेंगे सर अभी तो आप कह रहे थे कि सर पीएम आवास योजना ये लेंडिंग हैंड क्यों है मेरे प्यारे बच्चों? यानी ये आपको हमको क्या कहता है कि भैया कम ऋण पर हम आपको लोन दे रहे हैं और आपको घर मिलेगा, बट ये किसको मिलता है? टारगेटेड किसको? एक निश्चित एनुअल इनकम वाले लोगों को आप देख सकते हैं। इसके साथ साथ यानी जो दिव्यांग हैं उनको, एससीओ, यानी जो भी वल्नरेबल सेक्शन है उन सबको मिलता है। तो इसका मतलब है इसके द्वारा ये क्या कर रहा है, जो वल्नरेबल सेक्शन है इनको घर दे करके वो ये लेंडिंग हैंड का एग्जाम्पल इनको मजबूत कर रहा है, इनको सहायता दे रहा है, जिससे ये अपने आप को लॉन्ग टर्म में, पॉइंट को पकड़िएगा, लॉन्ग टर्म में इस डेमोक्रेसी के साथ जुड़ा हुआ महसूस करा सकें और सरकार भी लेंडिंग हैंड के द्वारा इंक्लूसिव ग्रोथ के लक्ष्य को भी प्राप्त करे। डोल क्या है? जैसे हमने कहा कि भाई हम बहनों को बस में फ्री क्या कराएंगे, यानी बस राइड कराएंगे या सभी को मुफ्त बस यात्रा कराएंगे, तो ये है, ठीक है। तो अच्छा लगा कि बहनों को पसंद आया, लेकिन समस्या उसके साथ क्या है, हम इस विषय पर बातचीत कर रहे हैं। अब उसका एक अलग एस्पेक्ट है, ठीक है, बट हमें जो लिखना है वो मैंने आपको बता दिया, ठीक है। अब आता है कि मुफ्त के पक्ष और विपक्ष पर, यानी फ्रीबीज भी मैंने यहां लपेट लिया है। भाई इसका पक्ष और विपक्ष दोनों हम लोग को ले चलना ना, हमने कहना नहीं कि खराब है। तो अगर आप देखते हैं कि अशोक गुलाटी साहब ये बड़ी ही प्रसिद्ध मतलब आप डिग्निटरी हैं, और ये कहते हैं कि इससे लॉन्ग टर्म यानी फ्रीबीज से लॉन्ग टर्म में इंडियन इकोनॉमी को नुकसान होगा, ये कहते हैं कि इसको खत्म करो। लेकिन दूसरी तरफ जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर रहे हैं पहले मिस्टर एस वाई कुरैशी, जो एक्चुअल में बहुत ही विद्वान व्यक्ति हैं, मतलब अमेजिंग, इनको आप सुनोगे तो इनके तर्क, मैं इनको फॉलो करता हूं तो इनके तर्क मुझे बहुत पसंद आते हैं। इन्होंने कहा कि भाई ये जो फ्रीबीज है इसने अच्छा काम किया है, क्योंकि अगर हम मुफ्त में चावल गेहूं दे रहे हैं तो इससे हम बहुत बड़ी संख्या में भूख से होने वाली मौतों को बचा रहे। बट ये फ्रीबीज की बात हो रही, डोल पे मत जाना, डोल और वो तो अलग ही है जो मैंने पढ़ा दिया, उस पर आपको पढ़ना है, याद रखिएगा। तो बस यही सारी बातें जो आपको देखनी है। अब आप कहेंगे सर आपने तीन निबंध और कराए थे, जरा उसको भी एक बार समझा दीजिए, ठीक है। तो एक बार सभी बताएं, ये निबंध समझ में आ गया? Lending hand to someone is better than giving a dole. एक बार सब बच्चे बताएं, आ गया हो तो हंड्रेड हंड्रेड लिख दीजिए, यानी हंड्रेड मीन्स आपको आ गया, ठीक है। अब दूसरी चीज आती है यहां पर, विवेक सत्य को खोज निकालता है, विजडम फाइंड्स ट्रुथ। क्या है? विजडम फाइंड्स ट्रुथ, ठीक है। और एक चीज और है, आ, जो भी बच्चे मुझे लंबे टाइम से फॉलो कर रहे हैं, आ, मैं मतलब मुखर्जी नगर में ही to be honest top hundred plan कर रहा हूं, और आप सब में अगर क्षमता होगी, ऐसे तो उसमें किसी को आने नहीं दूंगा, यानी वो एक टफेस्ट टेस्ट होगा टॉप हंड्रेड का, और उसमें अगर आप आ जाते हैं तो अगर आप बीकर सेक्शन से हैं तो एक भी रुपया मैं नहीं लूंगा, मैं अपना पैसा लगाऊंगा उसमें, मुझे किसी से किसी की इन्वॉल्वमेंट नहीं चाहिए उसमें। अगर आप बीकर से हैं तो आपके लिए ये फायदा रहेगा, बट ऑब्वियस है बाकी जो आएंगे उनसे कुछ ना कुछ, ज्यादा नहीं, केवल खर्चे तक का जो वहां का खर्चा निकल आए। ये मैं अब चौबीस के लिए मेरा ड्रीम प्रोजेक्ट है और इसे मैं पूरा करके रहूंगा, यानी सौ सौ बच्चे और उन पर एकदम से गहरा फोकस, क्या करना है, गहरा फोकस। अब वो कैसे होगा वो आपके सामने मैं प्लान करूंगा। जैसा मैंने कोविड के टाइम में एक बार एक लाइब्रेरी भी ले ली थी, क्या ही बोलूं मैं, वो मेरा फोकस वही था कि लाइब्रेरी में बच्चे जो इस स्कीम में आएंगे उनके साथ में, मतलब उसमें टफेस्ट एग्जाम होगा, यानी मेंस, प्री, इंटरव्यू तीनों बवाल टाइप का टफ एग्जाम, मतलब उसके क्वेश्चन वेश्चन एकदम यूपीएससी के लेवल के या उसके ऊपर के आएंगे। तो ये मेरा अपना ड्रीम है, आप लोग उसके लिए अपना मन धीरे धीरे बनाते रहिएगा, ठीक है। पच्चीस के लिए है ये, छब्बीस के लिए है, हाँ चौबीस के लिए नहीं, चौबीस के लिए तो ठीक है। विजडम फाइंड्स ट्रूथ, हाँ चौबीस वालों के लिए भी मेंस की पूरी तैयारी मुखर्जी नगर में, अब चूंकि आपको हंड्रेड परसेंट कराना है। विजडम फाइंड्स ट्रूथ, तो विवेक सत्य को खोज निकालता है, तो आप लिखेंगे कि यस, विवेक यानी सही और गलत में अंतर करने की आपकी योग्यता, सत्य क्या, तो सही और गलत के मध्य अंतर करने की योग्यता के कारण ही तो सत्य मिला। और वो सत्य क्या है? वो सत्य है यह निबंध की line, lending hand to someone is better than giving a dole, किसी को अनुदान देने से उसके काम में हाथ बटाना बेहतर। यानी इस क्वेश्चन में, इस क्वेश्चन के आंसर में उस निबंध को चिपका देना है। ये हो गया पहला IQIP, मजा आया कि नहीं। दूसरा, करेज टू एक्सेप्ट, भाई स्वीकारोक्ति का साहस दिखाइए और डोल के बजाय लेंडिंग हैंड पर ज्यादा फोकस कीजिए, यहां पर भी आ गया। और फिर बेस्ट फॉर एन इंडिविजुअल, यानी व्यक्ति यानी पॉलिटिशियन, किसी भी पॉलिटिशियन के लिए यह बेहतर हो सकता है कि वो सीएम बन जाए, पीएम बन जाए, फ्रीबीज, बट वह आवश्यक नहीं समाज के लिए भी हो, क्योंकि समाज के लिए डोल से ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है लेंडिंग हैंड। कैसा लगा? मजा आ गया कि नहीं मजा आ गया? ठीक है, चिंतन वाला मैंने पहले बता दिया था, एक निबंध से चार निबंध और सॉल्व हो गए। अगर मजा आया हो तो बस ये चीज, ये चीज दिमाग में रखिएगा।